नमस्कार। अभी तक हमने दो डिजिट का multiply सीखा था vedic math में। आज हम बता रहे हैं कि फोर डिजिट में multiply कैसे करना है। लेकिन ये ध्यान रखना है कि ये जो फार्मूला है, यहाँ जहाँ triple nine nine nine, four times, three times कितना भी नाइन हो, ये फार्मूला केवल वहीं वर्क करेगा। ठीक है? तो आज जो हम कर रहे हैं, मान लिया हमारे पास संख्या है four two six zero, multiply करना है हमको फोर टाइम नाइन से। तो हम इसमें से एक लेस कर देंगे। लेस करने के बाद हमारे पास आ जाता है, इसमें से एक लेस करने पर फोर टू फाइव नाइन। अब वापस से हम उसी टेबल पर जाएँगे। मैंने पहले भी बताया था कि हमें ये टेबल याद रखना है। अब जब हमने इसमें से एक लेस किया तो हमारे पास ये आ गया। और अब हम देखते हैं फोर कहाँ लिखा है। फोर के सामने फाइव है तो यहाँ फाइव आ जाएगा। टू के सामने क्या है? सेवन, सेवन आ गया। फाइव के सामने क्या है? फोर, फोर हो गया। नाइन के सामने देखिए जीरो। तो हमारा इसको और इसको multiply करने पर आंसर आ जाता है ये। नेक्स्ट चलते हैं एट एट फाइव को अगर हम multiply करते हैं थ्री टाइम्स नाइन से तो हमारे पास आंसर आ जाता है ये, यहाँ से एक लेस करने पर। अब हम चलते हैं केस नंबर टू। तो अगर हमारे पास टू डिजिट है यहाँ पर टू एट और हमारे पास यहाँ फोर टाइम नाइन थे, तो इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, इसके बराबर हम इनको कर लेते हैं। तो हम इसके आगे दो जीरो बढ़ा दिया तो हमारे पास चार संख्या हो गई, यहाँ पर भी फोर है। अब इसमें से एक लेस कर देंगे तो हमारे पास आंसर आ जाता है। लेस करने पर ये वापस से चेक कर लेंगे, ये जीरो के सामने क्या है नाइन, यहाँ आ गया नाइन, जीरो के सामने अगेन नाइन, टू के सामने सेवन, टू के सामने क्या है सेवन सॉरी, और सेवन के सामने क्या है देखिए टू। तो आंसर इसका और इसका multiply करने पर ये आ जाता है। सेम अगर हमारे पास फोर थ्री फाइव नंबर है और हमें multiply करना है फोर टाइम नाइन से, तो हम वापस से एक जीरो और बढ़ा लेते हैं, एक लेस कर लेते हैं। इसको करने के बाद आंसर हमारा आ जाता है ये। लेकिन ध्यान रखना है कि हमें ये टेबल लर्न होना चाहिए। ठीक है, आप भी करके देखिए। Thank you.